खमा गणिसा आज हम गुंजिया बनाना सीखेंगे कि गुंजिया कैसे बनाते हैं। दो कप मैंने मैदा ली, उसके अंदर हम मोहन डालेंगे। मोहन मैंने घी का डाला है, उसके बाद हम धीरे धीरे इसको मसल लेंगे। घी को मसलने के बाद में जब ये मुट्ठी में ऐसे बंद हो जाए तो हमने, हमें समझ लेना चाहिए मोहन हमारा बिल्कुल सही है। उसके बाद हम धीरे धीरे पानी डालकर आटा गूंद देंगे। इतना सा पानी हमारा लगा है आटा गूंदने के अंदर दो कप, उसी कप से हमने पानी लिया था। अब हम दो फ्राई पैन के अंदर दो चम्मच घी डालेंगे और ड्राई फ्रूट रोस्ट करेंगे। मैंने बादाम के टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े करके इसके अंदर डाल दिए हैं। अब हम किशमिश भी डाल देंगे। किशमिश को भी हम रोस्ट करेंगे। आप कोई से भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, खसखस ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। उसके बाद मैंने क्या किया, उसी फ्राई पैन के अंदर मैंने मावा डाला। मावा छोटे छोटे टुकड़े करके हम मावे के इसमें डाल देंगे और इसको भी हम फ्राई करेंगे जब तक कि ये ब्राउन ना हो जाए और ये अपनी जगह छोड़ देगा और हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, तब हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के रखने के बाद में मैंने ये सारे ड्राई फ्रूट डाल दिए, नारियल का बुरादा डाल दिया है, इलायची डाल दी है और ये बूरा चीनी भी हम इसमें डाल देंगे। दो कप मैदा में मैंने एक चम, एक कप बूरा चीनी डाली है। उसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को। अब हम मैदा की छोटी छोटी लोइयाँ बनाएँगे और लोइयाँ बनाने के बाद में हम इसकी पूड़ियों की तरह इसको बेलेंगे। ना तो ज़्यादा मोटी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा ये पतली होनी चाहिए। बेलने के बाद में हम इसको, इसके अंदर ये मसाला जो बनाया था वो डालेंगे। और अगर आपके पास सांचा ना हो, गूंजे बनाने का सांचा ना हो, तो इस टाइप से भी हम इसे लॉक कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने इस पूड़ियों के चारों ओर पानी लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये तेल में जाने के बाद में फट जाएँगे गुंजिया। इसीलिए हम इसके चारों ओर पहले पूड़ियों के पानी लगाएँगे। पानी लगाने के बाद में मैं इसके अंदर जो मसाला हमने बनाया था वो मसाला डालूँगी। मसाला डालने के बाद में वापस मैं आपको दिखाऊँगी कि इस टाइप से हमें अगर सांचा ना हो तो लॉक कर सकते हैं। इस टाइप से हमें इसको मोड़ दिया। मोड़ने के बाद में हम धीरे धीरे इसको मोड़ते जाएँगे एंड तक और ऐसा हमारा बन गया। अब मैं आपको सांचे से गुंजिया बनाना बताऊंगी। मार्केट में सांचा आसानी से हमें मिल जाता है। जहां आप गुंजिया बनाने का सामान लाते हैं वहीं से आपको सांचा भी मिल जाएगा। सांचा इजीली मार्केट में मिल जाता है और ये ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। इस टाइप से हमने देखिए गुंजिया बना ली है। सांचे से बड़े आसानी से बन जाता है। सांचे के अंदर हम पहले पूड़ियाँ रखें, पूड़ी रखेंगे जो हमने बेली थी। उसके बाद हम चारों ओर पानी लगाएंगे। सेंटर के अंदर हमने मसाला डाला है। उसके बाद हम इसको चारों तरफ से दबा देंगे। दबाने के बाद में जो एक्स्ट्रा मैदा है उसको हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद में हम इसको खोलकर गुंजिया निकाल लेंगे।
देखिए हमारी आसानी से सारी गुंजिया बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको मीडियम आंच पर, मीडियम फ्लेम गैस होनी चाहिए उस, और <clears throat> तेल फुल गर्म करने के बाद में हमें वापस हमें धीरा, धीरे कर देनी है गैस उसकी, और उसको फ्राई कर लेंगे गुंजियों को। सारे गुंजिया हमारे फ्राई हो गए हैं। देखिए कितने टेस्टी बने हैं। Bye bye.